वोट मोदी को दो या वोट अखिलेश को दो, वोट गुज्जर को दो, चाहे वोट किसी को भी दो, लेकिन हमको खाना, हमको पीना और हमको आराम जब ही मिलेगा जब हम लोग काम करेंगे। कोई भी हमको बैठे बिठाए खाना या पीना नहीं बेच सकता है। और हम हम इस वोट की राजनीति में इतना खोए हुए हैं, हम इतना खोए हुए हैं कि हम अपनों से ही दूर होते जा रहे हैं। बड़ा भाई अखिलेश को वोट दे रहा है, छोटा भाई मायावती को वोट दे रहा है, और तीसरा भाई है तो वो ओवैसी को वोट दे रहा है। यानी हम एक ही घर के अंदर, एक ही छत के अंदर रहते हुए हम तीन भागों में बटे हुए हैं और जीतने के बाद ये नेता एक ही टेबल पर खाना खाते हैं। हमारी दुश्मनी हमेशा के लिए हो जाती है और ये लोग फिर एक हो जाते हैं। आपने सब नेताओं को एक जगह देखा होगा, लेकिन जब एक भाई या एक दोस्त इलेक्शन के चक्कर में अलग हो जाते हैं तो वो हमेशा के लिए अलग हो जाते हैं। याद रखना कि मुश्किल की घड़ी में ये वोट, ये नेता तुम्हारे काम नहीं आएंगे। अखिलेश वहां से नहीं आएगा, या गुर्जर तुम्हारा वहां से नहीं आएगा मेरठ से, या कमाल अख्तर भी तुम्हारा वहां से नहीं आएगा जहां से वो लड़ रहे हैं। बल्कि अगर काम आएगा तुम्हारा वो दोस्त, तुम्हारा वो भाई, तुम्हारा वो पड़ोसी जिससे आप इलेक्शन के चक्कर में लड़ रहे हैं, वही तुम्हारे काम आएगा। इसलिए अपनी भाईचारगी, अपनी दोस्ती, अपनी रिश्तेदारी कायम रखें। वोट किसी को भी करें, लेकिन अपने बीच में तिफरकाबाजी ना डालें और अपने ईमान की सलामती रखें। कहीं ऐसा ना हो कि इस वोटिंग के चक्कर में, चुनाव के चक्कर में इसमें इतना हम खो जाएं कि हमारे ईमान पर, हमारी ज़िंदगी पर वो हावी हो।